हाई स्टुएंट्स वेलके मिवाल अट अकाडिजिटल अकाडमी प्लीज लाइक अड सब्सक्राइब अकाडिजिटल अकाडमी अप्लीजिटल अन्य र्ग्वेस्ट हम लोग सर्टिफिकेट कोर्स पील सी रेकर आया हैं अप्टर दिस गोज आप यह समझ लेंगे पील सी काम क्या करता है उसकी बर्किंग प्रिंस्पिल क्या है काम करने का काम करने का तरीका क्या है पील सी का राइट इंडस्ट्री में पील सी का क्या उस है so now we are going to start up a course certificate course of PLC friends as you know PLC of full-form casual program average logic controller right oτεे कर देखर र्लदी का क्या है इंपुट लेता है प्रोसेस करता है और कुछ अट्फूट जनरेट करता है राइट इन्पुट लेता है प्रॉसेस करता है और आपूट जेनरेट करता है राइट देखिए यहाँ पर यह आप समझेंगे यह input है इसको भी PLC मानिए इसको भी PLC मानिए इन्पूट आया input कहां गया PLC में और क्या निकाल रहा है तो output निकाल रहा है तो output निकाल रहा है तो यह basic principle है PLC का input गया process के output निकाला ठीक है अब देखिए भही PLC में जो main processing करता कौन करता है रसी प्यूट करता है central processing unit भोलते हैं अच्छा यह basic function diagram है PLC का अब भही PLC चलेगा तो power तो चाहिए ना हां तो यह power supply हो गया देखिए output model को भी power चाहिए होता है input model को भी power चाहिए होता है सब को power supply हमने तीन मोडल्स को दे दिया ठीक है अब देखिए यह फिल्ड से फिल्ड से इंपूट आगे कहां पे input model पे फिल्ड से सारे इंपूट आगे कहां पे input model पे यह फिल्ड फिल्ड माले जी sensor है चाल मोटर चालू करना उसका push button हो गया ठीक है वालर का इंपूट मोडल में आगे इंपूट मोडल ने क्या इंपूट मोडल ने उसको convert करके cpu को दे दिया ठीक है क्लिया अब देखिए अब देखिए यहां पे कि इंपूट ने सारा चीज़ cpu को दे दिया cpu ने प्रोसेस करके कहां दिया आटपूट को आटपूट जेनरेट कर दिया राइट ना आटपूट मोडल ने क्या किया उस जो आटपूट जेनरेट हुआ है उसको कहां भेजा कंट्रोल आलमेंट के पास अभेंखर टोल अलमेंट क्या करता है कंट्रोल आलमेंट मेंट फेर जा कर किसी प्रोसेACE को इस कृट करेगा मान्यट ए Caleb ऑपर अपर अन्यमोट आया चीज़लिया मालीजी ऑट पूट आया सबीन हो और यहां पर एक एक हमरद घू ठील ने कि तो देखिए तो देखिए इस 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 फ्रोशस मसीन इस राइड राइड तो इस प्र्वास मसीन का यह इंपट भी जाएगा है मशीन को मेलीकि जाएगा और और विर नियर्थ करनाना है ठीक है नहीं तो ऐपकशनर कहरेगा इंपूट गया इंपूट गया इंपूट मॉडल में गया इंपूर्ट मॉडल सीघ्या थीक है य॥ा刹न the सब्सक्राइब आपनना सारा प्रोसेस ओपतो डोर्ण पर जिन्रट हुआ कोंगे और पूर्ट ढोर्ट के चाहल है तो काुछन हुगल मचीन की रिक्राइरमेंट के हिसाब से ठीक है न ज्यासा प्रोग्रामिंग होथा मस्झीन की रिकारमेंट के छी है प्यूट को कट करता ac पन्खा चलzenie दिक मोटर है घृटर बंद करना है मोटर बंद हो ठीक है सर डायग्राम से क्लिर कीलिर है तो захिवास można एंद अब हम इंपूट मोडल को देखेंगे इंपूट मोडल क्या होता है कैसे काम करता है देखे इंपूट मेंoga क्या क्या होगा input में आपका स्वेक्टा स्वेच हो सकता है input में आपका sensor हो सकता है देखे 24 वोल्ट DC 24 वोल्ट DC किसी sensor से input आगया किसको यह input model को digital input को राइट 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 आप देखे अब देखे यह निगेटीब है यह 24 वोल्ट DC से अब सब यह input model क्या करता है कि क्या यह CPU को 24 वोल्ट ट्रांस्पर करेगा नहीं input model फिल्ल के input को जो input फिल्ल से आ रहे है उसको convert कर देगा 5 वोल्ट में और उसकी भासा क्या होती है 050505 वोल्ट में 0V और 5V बाइनरी में क्या बोल देंगे इसको 0 और 1 5V में दो 1 और 0 मतला 0 0-1 high low high low right now तो CPU भासा किसी का समसता है बाइनरी का समसता है तो 34 वोल्ट convert हो गया 5 वोल्ट में और input जो है इसको signal फिल देगा CPU को ठीक है ना CPU की भासा में इसको input model का का में convert कर देना फिल से सारे आय हुए input को input model क्या करता है CPU की भासा में convert करके CPU को बता देता है ठीक है यह आपका negative terminals से देखें यहां पर यह आपका negative terminals से आपका negative right क्या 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 काम कर दिया एक तो signal कर भर्स कर दिया ठीक ना से इंगनल को isolate भी कर दिया signal को isolate भी कर दिया जो फिल्ड का signal है ठीक है उसका ममला अलग इसका ममला तीसरा क्या किया serial communication किया CPU के साथ और CPU की भासा में बता दिया CPU को भीया यह input आया है ठीक है serial communications with CPU देखें यह हमारा input model है फिल्ड से काफी सारे inputs है राइट तो यह सारे जो inputs हैं यह सारे जो inputs हैं यह सारा input model में आ रहा है मक्स प्रिंस्पूल पे आपका input model execute करेगा और inputs को CPU में transfer करेगा CPU में कहां जाएगा यह PII में जाएगा CPU के नीची में दो पार्ट्स हो जाते हैं प्रोसेस इमेज इंपूट में सेव हो जाएंगे जो भी इंपूट आ रहे हैं input model से वह CPU के प्रोसेस इमेज इंपूट में सेव हो जाएंगे और जब CPU प्रोसेस करके और जेनरेट करेगा तो वह प्रोसेस इमेज और पूट में सेव हो जाएगा फिर वहां से टांस करा होगा देखें यह हम फिल्ड के यह सारे इंपूट है उन्से हमने 24 बोल दिया राइट राइट अभी देखें यह सारे इंपूट कहां गए इंपूट मोडल को गए इंपूट यह सारे इंपूट जो है यह सारे जो इंपूट है यह कहांगे इतने भी इंपूट से देखें 24 यह सारे इंपूट जो है कहांगे इनपनीट मोडल में जैना CPU इनपनीट मोडल को रेटी का कमांड देता है इनपनीट मेडल सारे इनफर्मेशन से करेजा और सिक्यू उन सारे इनपोड को PII में प्रोसे इमेज़ इनपुड में सेव कर दिया ठीक है consistency of signal using व्रोग्राम्स देखें, CPU में जो आपका CPU है, उसमें ये User Program Memory, उस डाइग्राम के दोरह हम लोग दिखा रहे हैं, ये PII, ये PIIQ, क्या कर रहा हैं? CPU में है क्या? ये प्रोग्राम मेमोरी तो है, जिसे वो स्कैन करता है, जिसे वो प्रोग्राम को स्क्यूट करता है, जो इनपूट जितना आया रहता है CPU में, PII में जितना इनपूट आया हुआ है, उस इनपूट को लिया, और User Program Memory, जो प्रोग्राम है, उससे उसको स्कैन कर द जो input model से input आया वो कहां गये CPU में PII में प्रोसेस image input पर गये यहां पर input आपका save हो गया अब CPU क्या कर रहा है इसको recall कर रहा है इसको भूला रहा है इसको लिया और प्रोग्राम जो है उस पर scan कर दिया उससे जो output निकल रहा है उसको कहां दिया पी-ाई-Q में भेज दिया परोसेस image output में भेज दिया उसको कहां भीज दिया परोसेस image output में अब दिखिए यह देख रहे हैं CPU जो है अब इसमें और भी सारा चीज होता है टाइमर भी कांटर भी फ्लैगस होते हैं सारी चीज होते हैं CPU में अब अलग से hardware का timer लगाने का जरूरत नहीं पड़ेगा यह involved होता है ठीक है तो यह सारे internal timers हो गया internal counters हो गया flag हो गया beat memory हो गया ठीक है flag हो गया beat memory हो गया यह सारे involved होता है CPU का तो अगर मानने के जिसका जरूरत पड़ गया प्रोग्राम में timers का जरूरत है तो हमने timers उठा करके है ना तो यहां से clear है कि image on put लिया image on put image input लेकर के programming through scan करके output generate किया ठीक है counter की जरूरत होगी तो counter भी होगा CPU से जुड़ा हुआ राइट ना timer कर रहेगा तो timer भी चलेगा ठीक है यह सब जुड़ा होगा होगा ठीक है यह सारी फैसलिटी होती है सिपीज अब यह जो प्रोसेस image output है प्लसी इसका क्या करेगा प्लसी सबसे पहले enable करेगा output model को ओके है ठीक है अब वो पी आई क्यूगो और पूरल में भीज़ेगा अब जो भी information sections है वह उपर मोडल में जाएगा और पूरल क्या करेगा उसको और पूर्ट मोरल जो है रुक्त को फिल्ड में control element को भीज़ेगा राइट तक के अंब लुका यह आप जैसा कि अपने कंट्रूल अलमेंट को राइत ना डिफेंट पर टैप के एक इनको एक और अपरेट करेगा इस इस दड़ यह आपका एम हो के नुटर तर अपरेट हो जाएगा राइत ना माल लिजी एक बल्व है ठीक है तो 24 इदर ते आया ठीक है और निकिटी गाल जाए रहे आगा आपको अपन हो गया है ना है साइकी प्रोग्राम इसक्रिशन्स है जाव से देखेगा यह एक पील्सी के सिप्यू को दिखाया गया है राइट इसमें सिप्यू में विल्ट रता इंप्ट मोडल्स उपर नीचे माट्पूट मोडल काफिर कंपनियों के पील्सी है यहाँ एक्जांपल के तौर पर हम सिमेंस के पील्सी का यूज करेंगे सिमेंस का पील्सी का हम लोग अभी देखें अ स्टार्टाप ब्लॉक ओव Singapore है व भी हैंडर प्रोग्राम में एक अपका सप्लॉक होता है व द्र Gothic क के साइंगे उस में हम लोग डिटैल से डेखेंगे सब्सक्राइब होता है तो क्या होता है तो इसको समझे के जैसेशी पावरन होता है ठीक है तो जीद नहीं ही पावरान होता है जैसे प्ल्स इसका पावर रोन होता है तो स्टार्ट ब्लोक ओवी हैंक्ट होता है पावरा फाथ और और उसके बाद क्या काम क्या होता है next step का start of the cycle monitor time साइकल मॉनिटर टायम होती है वह स्टार्ट हो जाती है यसी पावर अन हुआ राइट तो पावर ऑन होते ही रेडिक हो यह पील से का साइकल मॉनिटर्ण time start ho gya reading उसके बाद का क्या stage है reading the signal states from the models and saving the data in the processing image input तो देखिए क्या होता है कि power on हुआ power on होने के बाद power on हो गया power on होने के बाद क्या होगा कि जितने भी signals है उनको आपने रीड किया और रीड करके पी आयों घेज़ दिया signals में से मतलब देखिए यह दो input है 0.1 आई 0.1 यह 0.2 यह दो input है यह दो input है यह इनको इन्होंने रीड कर लिया और कहां भेज़ दिया पी आयाय में भेज़ दिया राइट अब इसक्रिशन आप दिखा रहे हैं हम लोग यहां पे तो आप देखिए कि ओ भी बन में उसकी जहां पर प्रोग्रामिंग जहां पर इस्कुट होनी है वहां पर यह सारे इंपूट आएंगे राइट राइट और इंपूट आएंगे सारे राटकर्स को भाड़ से कोर्रेट करके इस ब्लॉक डियाग्राम के दरहे है क्या की में पावर रावर अन कियो उभी ही था मндर्क होता है तो पर फंक्शन ब्लॉक में., स्टार्ट ब्लॉक है उसके बाद क्या होता है कि cycle monitoring time start हो जाता है या स्कैनिंग time आप बोल देज़े start हो गया जैसे पावरा होगा PLC में cycle scanning time और cycle monitoring time start हो गया second phase में क्या होगा कि जितने भी input आ रहे हैं जैसे यहां पर i0.1 i0.2 is the address is the input address इस इंपूट को इस इंपूट को लेकर करके इसको कहा हां भी ईमिज्ट फ्रोसर्स इमपेज रॉस के बाद कहां गया ओवीवन ब्लॉक में गीया हो ग्लोक में वह क्वाई को कीम प्रोग्रामिंग को सकैन करते हैं आपन करके फिर हम इसको और पूट का भेज दिया पी आई की पी आई क्यों में प्रोससे इमेज आप पूट्स अब रोग उसको भेज दिया रहे नाँ प्रोससे में जॉट पूट से बोर पूटल में चलाए अभी देखें प्रोसस्ट इमेज आपूट से ओड़ पूट मॉडल को इन्ड इसरे स्ट गति फर करना से नसे स्टार्ट हुआ था यहां पर पी आई क्यू में यहां फ्रोसस्ट्स इमेज आड सब्सis अब्स पूट्ट जैसे ही आपका प्रोसस्ट इमेज आपका जैसे ही मॉस onda है प्रका और्ट पूंट में सिन्ट को भिज रहा है एक तो उसके बाद और ऊत्लों को में नहीं प्रोड पूट आ जैसे ही और पूट ना में सिन्ट को को तेज राया है वैसे ही साकल इंड होडी है और अगयन साइकल कहा सा न ध his हां से घृतने क्यों किल मुक्टिंग ट्राइब से राइतना फरीड बहुत कि या क्या साथ हुआ स्सॉली साट को सब्सक्राइब स heed diffuses और फिस सिली यह पिया प्सक्राइब तेब एक है सब्सक्राइब करना है तो अब क्या करेगा वो रेगुलर ली शाकिल में इस प्रोसेस को करते रहेगा राइट अब देखेंगे के बारे में हम लोग देखेंगे है पी आई आई प्य-विह व को सब्सक्राइब देखेंगे पी व्यायर्यгор और जो हो गार्व का सको आई से दी नौट करेंग आई न टाइमर जो होगा उसको T से डिनोट करेंगे और कॉंटर जो है उसको में लोग C से डिनोट करेंगे तो आड्रेस तीन तरीके का होगा आडंटीफाइर अडंटीफाइर में यह सारे हो गए PII, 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 BitMory, Timer, Counter यह सारे आडंटीफाइर में होगा है इसके बाद बाइट आड्रेस, बीट आड्रेस, ठीक है, तो तीन तरह के आड्रेस आएंगे, पता होता है, नॉर्मली, किसका कहा का पता है, तभी ना काम होगा, देखें, इन्पुट है, उसको इस तरीके से लिए I 1.4, है ना, मतलब I 1.4, हाइड बेर में भी, वन नंबर स्लोट का, पता है उसका, वो सिगनल्स को, वो सिगनल्स वहाँ पर जुड़ा रहेगा, तो इन्पुट से आवा सिगनल्स, वहीं पर जाकर मिलेगा, राइट रस्पेस्फिक लोकेशन उसका है, ठीक है, Q4.0, यह आपका ओड्पुट आड्रस को लिखने का तरीका है, देखे, अभी क प्रोसेस इमेज इन्पुट में, प्रोसेस इमेज इन्पुट में गया, और प्रोसेस इमेज इन्पुट पे आपका जो आड्रस है, जो आड्रस है, वो सेव हो गया, देखे, यहाँ पर बाइट जीरो, ठीक है, बाइट वन, और क्या है मारा यह, वन का वन, हाँ राइट, AI 1.3 AI 1.3 रैखना I 250 250 यह हो गया I 1.3 यह हो गया राइट ना यह 1.3 हो गया यह 2.0 हो गया राइट यह 2.0 यह तो आडरस जो है यहाँ पर देख रहे हैं यह आए 2.0 यह वालाडरस हो गया और पी 1.3 यह वालाडरस हो गया स्पेस्पिक आडरस है यहां पर सेव हो गया यह पर प्रोसेस कहां किया यह PLC पर राइट ना तो अब देखें अब यह यूजर प्रोग्राम के थूँ यह इन्पूट गया पी आई में ठीक है यह जो प्रोसेस में और पूट में कहां पर गया आडरस 4.3 तो आडरस यह 4.3 पर यहां 5.0 पर सेव हो गया यह पी आएक्यू कहां चला गया और पूडल में और पूडल से कहां यह फील्ड में चला गया ज़िन बात दोस्तों